हेलो वीवर्स कैसे हैं आप सब आई होप अच्छे होंगे और गार्डनिंग को और सर्दियों के मौसम को इंज्वाएं कर रहे होंगे तो हमेशा की ज़रा सबसे पहले अपने गार्डन की सैर और उसके बाद कुछ काम की बाते तो सबसे पहले आज आपको मैं लिखाती हूँ कि कल इन बॉटल्स के ऊपर कुछ चित्रखारी की आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में की कैसे लग रहे हैं ये बॉटल्स तो पहले इसके ऊपर वाइट पेंट किया हुआ था तो वो कुछ खाली-खाली सा लग रहा था तो अब उसके ऊपर ये फेसिस बना दी है इन फेसिस को देखके भी गार्डन पे अच्छा लगता है और साथ-साथ फूल्स तो होते ही है देखने के लिए तो इस प्रकार गा तो वीडियो भी देखिए कुछ इस प्रकार से बनी है तो आज हम बात करेंगे अपने गार्डन में लगने वाले कीड़े के उपर जो हमारे गुल्दावदी के पोधे पर लग जाते हैं आप लोगोंने भी देखा होगा कि गुल्दावदी के पोधे पर छोटे-छोटे ब्लैक कलर के कीड़े लग जाते है जो गुल्दावदी के पोधे को खराब कर देते हैं और ना उस पर ढंक से फूला सकते हैं और ना ही वो उस पोधे की ग्रोध होती है तो आप भी समय समय पर अपनी गुल्दावदी के पोधे को चेक करते रहें यह देखिए यह इस प्रकार यह black color के कीड़े लगे होते हैं जो बिलकुल इस पोदे के रस को चूज के इसको बिलकुल खराब कर देते हैं और फिर यह पोदा ना फूल दे सकता है और ना ही यह grow कर सकता है तो आप अगर आपको अपके पोदे पर ये कीरे दिखे तो आप इसका समय समय पर उपचार करते रहे जिस प्रकार देखे मैंने एक स्प्रे बोटल में जो एक रुपे वाला शेंपू होता है वो पूरा नीम घोलना थोड़ा सा डालना है और नीम वयल को मिला कर इसके उपर तेज़ पीड से स्प्रे कर दें अगर आप लोग ये नहीं करना चाहते तो सीधा पानी से भी स्प्रे कर सकते हैं लेकिन स्प्रे ऐसे करें कि तेजी से इस डंडी के उपर पानी की बुच्छार जाए जिससे ये कीडे खतम हो जाए अगर दूसरा उपाय इसका ये है कि अगर आपके पास राख है तो आप राख भी इसके उपर डाल सकते हैं तो देखिए इस पर भी लगे हूँ हैं दूसरे वाले गमले में भी तो समय समय पर मैं चेक करती रहती हूँ अगर मुझे दिखते हैं तो मैं इसके उपर ये ऐसे स्प्रे कर देती हूं शैंपू और नीम वैल का तो अगर आप भी तीन चार बारी इसके उपर ऐसे स्प्रे करेंगे तो यह कीड़े बिल्कुल खतम हो जाएंगे अगर आप स्प्रे नहीं करना चाहते आपको आसपास कहीं आपके चूले की राख मिलती है तो आप इसके उपर राख भी डाल सकते हैं तो इन चीजों का बहुत ध्यार लखना पड़ता है कीड़े पसंगे जो हमारे पोदों को खराब कर देते हैं यह देखिए अप राजीता पर फूल आये हुए तो इनकी रोकसाम के लिए समय समय पर हमको इस प्रकार स्प्रे या कीट नाशक दवाई पानी में खोल के इनके उपर स्प्रे कर सकते हैं देखिए इस पर नहीं लगा हुआ इस वाली पोदे पर तो इस पर स्प्रे नहीं कर रही मैं तो जिस पर लगा हुआ है वो काले कीड़े तो आप उसके उपर समय समय पर स्प्रे करते हैं चार से पांच बारी अगर आप जाएंगे यह देखिए मिर्ची के ऊपर भी कितनी मिर्ची आई हुई है यह मैं आपको जूम करके दिखाती हूं यह देखिए और यह फूल भी बने हुए है साथ में जो कि दो से चार दिन में मिर्ची का रूप ले लेंगे मिर्ची के पहुते पर देखी इस पर का सफेद फूल पहले आते हैं फिर उसके बाद ये मिर्ची का रूप ले लेते हैं तो चलिए मिलती हूं फिर आपसे अपनी नेक्स वीडियो में मेरी वीडियो अच्छी लग रही है आपको तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए